Hello everyone, welcome back. आपने काफ़ी सारे वीडियो में देखा होगा कि जो आपका indicator है उसके पीछे यहाँ पे बैकग्राउंड में कलर होता है, वो प्राइस के हिसाब से वहाँ पे चेंज होता है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो मूविंग एवरेज के साथ इसको यहाँ पे कंबाइन किया गया है, तो आप देखोगे कि प्राइस के हिसाब से यहाँ पे रेड एंड ग्रीन बनता है। इसमें आप कोई भी आपका कंडीशन के हिसाब से आप उसको चेंज कर सकते हो। आज हम इस वीडियो में हम समझेंगे कि हम ये कैसे प्लॉट कर सकते हैं और हम कैसे कंडीशन बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। इस वीडियो का हम यहाँ पे लाइक का एम रखेंगे 500, जो आप पूरा कर दोगे वैसा मुझे कॉन्फिडेंट है। तो यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं, पहले समझते हैं कि ये क्या है। तो इसमें क्या है जो दोस्तों, जो मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था कि एक यहाँ पे यूज़र जो मैनुअल रहता है वहाँ से आप काफ़ी सारी चीज़ें ये एक सीख सकते हो और आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे जो नॉर्मल है, तो पहले यहाँ पे क्या किया है कि मूविंग एवरेज इक्वल टू ता dot E M A close fifty. तो जैसे आप उसके ऊपर कर्सर रखोगे आपको पूरा डिटेल बता देगा कि यहाँ पे कैलकुलेशन क्या किया गया है। क्लोज यानी अभी जो प्राइस जो क्लोज हुआ है और 50 यहाँ पे मूविंग एवरेज, तो जो ये आप देख रहे हो 50 का मूविंग एवरेज है। दूसरा यहाँ पे क्या लिया, एक्स अप ता क्रॉस ओवर, यानी कि हमने क्या किया है कि जो क्रॉस ओवर है वो मूविंग एवरेज के ऊपर, यानी कि अगर प्राइस है मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज होता है तो इसको ये डिफाइन करता है एक्स अप। काफ़ी टाइम लोग मैसेज करते हैं कि मैं कंबाइन कर रहा हूँ, मर्ज कर रहा हूँ, indicator नहीं हो रहा है। तो उसमें एक प्रॉब्लम, कॉमन प्रॉब्लम है कि डिफाइन का। अगर यहाँ पे मैंने एम ए लिखा है और वापस यहाँ पे मैं सिम एम ए करके हंड्रेड करूँगा तो वो मुझे एरर आएगा। तो अगर मुझे सिमिलर यूज़ करना है तो मुझे एम ए वन करके यूज़ करना पड़ेगा, because ये मैं पूरा सेकंड इसको यानी कि डिफाइन कर रहा हूँ कि ये मेरा सेकंड है, पहला वाला एम ए है, दूसरा वाला एम ए वन है। तो इसको क्या होता है, स्क्रिप्ट में सब आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है। फिर आता है ता cross under close moving average. तो जब भी इसके नीचे होगा उसको कंसिडर करेगा एक्स डाउन करके। अभी प्लॉट करना यानी कि यहाँ पे हमने क्या प्लॉट किया है, तो जैसे आप कर्सर रखोगे आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे पहले सीरीज़ क्या है, टाइटल कलर यहाँ पे अगर आपको रखना है तो आप रख सकते हो। फिर कलर है कि कलर कौन सा है, लाइन विद, ये नंबर टू आप जो देख रहे हो यानी कि इसकी थिकनेस कितनी रखनी है आपको। स्टाइल भी, अगर आपको स्टाइल में कोई डॉटेड रखना है या स्टार रखना है वो भी कर सकते हो आप। यहाँ पे ट्रैक प्राइस, हिट बेस, ये आपको इतना कुछ ज़रूरी नहीं है जितना आपको यहाँ पे इतने में ही हो जाएगा। ये जो पहले है पाँच, वहाँ पे ही आपका प्लॉट हो जाएगा। फिर आता है कि ये कलर कैसे चेंज होते हैं। इसको बैकग्राउंड कलर है कहते हैं। तो बैकग्राउंड कलर में आप जैसे क्लिक करोगे तो पूछेगा कि आपको कलर किस में चेंज करना है, तो आपका आएगा यहाँ पे एक्स यू पी, यानी अगर हम यहाँ पे प्राइस हमारा ऊपर है क्रॉस ओवर, तो हमें कलर चाहिए ये। आप कोई भी कलर चेंज कर सकते हो और इसका जो आ, आपका ट्रांसपेरेंसी है वो भी आप चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे ये 80 है, अगर आपने 50 कर दिया तो जैसे ही आप यहाँ पे सेव करोगे वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा, थोड़ा डार्क हो जाएगा। तो जैसे ही हमने यहाँ किया ये 50, तो ये हमें सेव। तो पहली कंडीशन है कि यहाँ पे अगर एक्स अप है तो हमें ग्रीन कलर चाहिए, एक्स डाउन है तो हमें यहाँ पे और ये रेड कलर कर देता हूँ मैं, जैसे ये इसको मैं थोड़ा नीचे, ओके, इसको सेव। तो ये हमें ऐसे कलर चाहिए। अगर ये दोनों में अगर यानी कि प्रीवियसली जो है उसी को कंटिन्यूएशन करता है तो ना, यानी जब ये एक बार क्रॉस होगा तब वहाँ पे होगा, और जब तक वो फिर क्रॉस नहीं होगा तब तक ये कंटिन्यूएशन करेगा। तो इस हिसाब से होता है। अगर आपको यहाँ पे समझो कि आपको क्रॉस ओवर चाहिए मूविंग एवरेज का, वो चाहिए 50 डेज़ वाला, यानी कि जो गोल्डन क्रॉस बोलते हैं उसको, तो आप क्या करोगे M A one equal to ता dot E M A close two hundred. ये क्या हो गया आपका मूविंग एवरेज आ गया है। तो इसको अगर आपको क्रॉस करना है तो भी आप यहाँ पे क्या करोगे, ये जो ता क्रॉस ओवर है हमें चाहिए यहाँ पे मूविंग एवरेज एंड यहाँ पे मैं क्या करूँगा एम ए वन, यानी कि 50 का मूविंग एवरेज है, हमें क्रॉस चाहिए टू हंड्रेड के ऊपर। और सेकंड आएगा हमारा यहाँ पे कि मुझे डाउन में चाहिए M A M A two, इसको फिर हम सेव करते हैं। तो यहाँ पे जब भी आप देखोगे तो जो आपका मूविंग एवरेज होगा, इसको मैं भी प्लॉट कर देता हूँ सेकंड करके ये पूरा, तो इजी होगा हमें यहाँ पे समझने के लिए। तो यहाँ पे मैं करूँगा एम ए वन और इसका जो कलर है उसको मैं चेंज कर दूँगा ग्रीन कलर और इसको सेव कर दूँगा। ओके, तो यहाँ आप अब समझते हैं। तो जब यहाँ पे क्रॉस हुआ था गोल्डन यहाँ पे नहीं 50 डेज मूविंग एवरेज ने 200 को जब क्रॉस किया था तब हमें यहाँ पे ये हमारा आ गया है ग्रीन कलर, यानी कि इसके बाद में अब जब वापस क्रॉस डाउन करेगा तब हमारा यहाँ पे कलर रेड होगा। तो बहुत ही इजीली है दोस्तों, और यहाँ पे ये मेरा ये आप रखा हुआ है, आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो और आप खुद ट्राई करना, बहुत ही इजी है, ये आराम से बन जाएगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और अच्छा लगा है दोस्तों तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.